पटियाला से कुछ 50 किलोमेटर दूर छोटा सा टाउन पातरान यहां हर सुबा कुछ ऐसा ही नजारा दिखता है अरे यह अचानक अलर्ट मोड में कैसे आ गए? ठा कौन वो? फॉलो में अरे पर तुसी हो कौन? O.M.G मैं एर्थ क्लास में था जब मेरी सिस्टर के लिए मेरे पेरेंस साइकल लेके आए उसको गिरने से डर लगता था और मैं उसको सीखना जाता था मेरे अंदर वो डर नहीं था मेरे पेरेंस बोलते थे कि साइकल नहीं चला पाएगा ठीक है मैंने उसके उपर बैठके थोड़ा हाफ पेंडल मारना शुरू किया थोड़ा आगे बड़ा उसी हाफ पेंडल ने ऐसे लगा कि मेरी लाइफ चेंज कर दी है और इसी हाफ पेंडल से जगविंदर ने ऐसी रफ़तार पकड़ी कि अलग-अलग स्टेट्स में जाकर मेडल जीतना उनके लिए नॉर्मल बन गया और ये तो पटियाला की 212 किलो मीटर की साइकल थौन भी कम्प्लीट कर चुके है सिर्फ सवान और घंटे में और खास बात ये है कि कई रेसिज में जगविंदर उन साइकलिस को भी हरा चुके है जिन्हें नॉर्मल कहा जाता है क्योंकि जगविंदर नॉर्मल नहीं अमेजिंग है कि जब भी आपके लिए कुई क्लैप करता है आपको कुई छाबस देता है येस, you are so good लगे की हाँ, यार, ये ये वर्ड़ आपके लिए वना है आपके लिए तो एक और वर्ड़ बन की है जगविंदर जिंग और वो है सूपर सिंग लेकिन मैं ये जानना चाहता हOoh कि सूपर सिंग को इतनी सूपब साइकलिन किसने सिखाई मैंने गिरने से सिखा है, फिर उसको पता जलता है कि गिर के खड़े होना क्या होता है साइकल थोड़ी ते चलाने की आदत थी, कंट्रोल हुई नहीं, तो वो जाके खंबे में लगगी तो उसके बाद साइकल का देखा तो उसकी ब्रेक फ्रंट से ऐसे सीधी थी और वो उपर हो गई तब मुझे पता चला कि हाँ यार अगर मैं आओ अपनी जो आर मैच छोटे वली तो अगर मैं उसके उपर रखता हूँ तो प्रेस करूँ तो ब्रेक लग जाएगे तब मैंने ब्रेक लगाना सीखा ये भाई साब तो इतनी बार गिरे हैं कि इन्हें खुद याद नहीं फिर भी एक दिन ऐसा नहीं गुजरा जब इन्होंने साइकलिंग या एक्सरसाइजिंग बंक की हो चाहे साइकलिंग हो या जिन्दगी जगविंदर को डिसिप्लिंग सिखाई उनकी मा ने मैंने टीचर बनके जविंदर को पढ़ाया नोकर बनके सखाया मा बनके पाड़या इसी मम्मी जी को ओएम जी का सल्यूट मम्मी जी ने अपने बेटे को बच्पन में ही इस्तेमाल करना सिखा दिया अपने पैरों का सूपपावर ये लो एक और सर्प्राइज जगविंदर पातरान की स्कूल में बच्चों को ड्रॉइंग भी सिखाते हैं दीरे दीरे वो मेरे साथ ऐसे टीचर नी ऐसे स्टूडेंट नी वो ऐसे फ्रेंड बन गे मेरे जब मुझे लगए कि हाँ यार ये मुमेंट बड़ा अच्छा था भी उनको लगता थे कि कोई टीचर है जो हमें पैरों से अब कुछ ट्रॉग करके दिखा रहा है हमें ड्राइंग बेंटिंग सिखा रहा है तो वही सेन इंस्पिरेशन उसने हमारे बच्चों में दी कि ऐसा नहीं है कि कुछ पाने के लिए हमें बहुत कुछ चाहिए जितना भी है उसी के साथ हम अपने ड्रीम्स को हम अपनी मंजिल को पा सकते हैं कहते हैं कि मंजिल चाहे कितनी ही मुश्किल क्यों न हो मेहनत और शिद्दत के आगे मुश्किलों को जुकना ही पड़ता है जगविंदर सिंग आज पातरान के लिए नहीं पूरे देश के लिए एक इंस्पिरेशन है जिने देखकर दिल से सिर्फ एक ही आवाज निकलती है OMG ये मेरा इंडिया